हेलो दोस्तों, मेरा नाम है खुर्शीद आलम और आप देख रहे हैं आपका अपना पसंदीदा चैनल Bhargainkachef। आज मैं आपके लिए लाया हूं बहुत ही स्पेशल रेसिपी। आज मैं आपको बताऊंगा कि हम रेस्टोरेंट में आला कार्ट के लिए मशरूम कैसे बना के रखते हैं, वो भी बहुत ही आसान तरीके से बताने वाला हूं। तो आपने वीडियो पूरा देखना है, आपके बहुत ही काम आने वाला वीडियो। ये देखिए, मैंने मशरूम के पैकेट खोल लिए और हम लोग तो क्या है बहुत ज़्यादा बनाते हैं, फिर भी मैं आपको कम बना के दिखाने की कोशिश करता हूँ। हमारी कम भी 1.5 किलो है, ये भी मैं आपको बता दूं। अब आपने क्या करना है आपको दिखाता हूँ। Stuffedmushroomtikka बनाने के लिए आपने एक चीज़ का खास ख्याल रखना है। ऐसे मशरूम खोलने के बाद आपने क्या करना है, इसको ऐसे बीनना है। इसमें से जो खराब खराब मशरूम होते हैं या फिर जो बहुत ज़्यादा छोटे हैं वो आपने हटा देना है। जैसे कि ये देखिए, इसका कोई काम नहीं है Stuffedmushroom में, तो आपने इसको साइड में रख देना है। तो आपने ऐसे बीनना है। और किसका काम नहीं है, ये देखिए इसका भी कोई काम नहीं है। जो मशरूम ऐसे फट जाता है उसको भी आपने इस्तेमाल नहीं करना है आला कार्ट के लिए। देखिए ये फटने वाला है तो इनको ऐसे साइड में निकाल दें। तो आपने बीनना जरूरी है, अच्छे अच्छे मशरूम छांटना जरूरी है, इस चीज का आपने ध्यान रखना है। ये देखिए ऐसे मशरूम तंदूर में आपने यूज नहीं करना है, इसको साइड में निकाल देना है। मैंने अच्छे अच्छे मशरूम छांट लिए हैं, जो हमें नहीं चाहिए थे वो यहाँ ही पड़े हैं। और आपने क्या करना है, अगर आप Stuffedmushroom के लिए बना रहे हैं तो आपने ये चीज अभी नहीं निकालनी है। क्यों नहीं निकालनी है ये मैं आपको बताऊंगा। पहले हम इसको उबाल लेते हैं। जब आपका पानी ऐसे उबल जाएगा तब आपने क्या करना है, इसमें डालना है 1 टेबल स्पून नमक, 1 टेबल स्पून हल्दी और 1 टेबल स्पून Vinegar. ये सारी चीजें डालने के बाद आपने इसमें डाल देना है मशरूम जो हमने बीन के रखी थी छान के, ये देखिए। और आराम से इसको उबालना है। कितनी देर उबालना है ये भी मैं आपको बता दूंगा जब इसको छानूंगा। अगर आप होटल में मशरूम उबाल रहे हैं तो आपने 8 मिनट उबालनी है। अगर आप घर में उबाल रहे हैं, क्योंकि घर की गैस है ना बहुत ज़्यादा स्लो होती है, तो आपने कम से कम 12 से 14 मिनट उबालनी है। इस चीज़ का आपने ध्यान रखना है। और अगर आपने टाइम नहीं देखना है, आपको टाइम नहीं पता चल रहा है, तो एक चीज़ बता दूं, जब आपकी मशरूम उबल जाएगी ना तो ये देखिए इसमें एक ऐसी चमक आ जाती है बढ़िया, तब आपने इसको छान लेना है। अब मेरे टाइम पूरा हो चुका है, 8 मिनट हो चुके हैं, अब मैं इसको छान लूँगा। ये देखिए इस तरीके से आपने छान लेना है ऐसे। और अगर आपको जल्दी नहीं है तो ऐसे ही पड़े रहने दें, अगर जल्दी है तो आप ऐसे पानी भी इसमें डाल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इस तरीके से देखिए ऐसे ठंडा कर सकते हैं। कभी कभी क्या होता है ना, रनिंग में भी बनाना पड़ता है, तो ऐसा ठंडा कर लें। अब आपने इसको इस तरीके से देखिए निकालना है। अब मैंने जैसे आपको बताया था ना, मैं आपको निकालने के टाइम बताऊंगा आपने ये काटना क्यों नहीं है। अगर आप ये पहले से काट के या निकाल के बॉईल करेंगे ना तो क्या होता है ना, ये चीज़ है ना ऐसे सुकुड़ जाती है, अजीब सी हो जाती है, इतनी अच्छी नहीं रहेगी। ये देखिए अभी कितनी अच्छी लग रही है। तो इसमें क्या है, भरने में आसानी होगी, फिर वो ना ऐसे हो जाएगी अजीब सी, शक्ल भी खराब हो जाती है। और कई बार क्या होता है, आप बहुत ज़्यादा मशरूम को उबाल देते हैं ना तो उसकी भी शक्ल खराब हो जाती है, ऐसी अच्छी नहीं लगती है। देखिए कितनी प्यारी लग रही है। तो आपने ऐसे निकाल के और इसको रखना कैसे, वो है जानने वाली बात। तो आपको बताता हूँ कैसे रखना है। ऐसे छलनी के अंदर रखें, छलनी के अंदर सही तरीका है। अगर बाय चांस इसमें थोड़ा बहुत पानी हो तो वो आराम से नचुड़ता रहेगा। तो मैं इसी तरीके से सारे निकाल के और छलनी में रखूंगा ताकि पानी अच्छे से नचुड़ जाए। ये देखिए मैंने सब भी निकाल लिए हैं। आपने देखा मैंने आपको कितनी अच्छी तरीके से बताया आपने कैसे मशरूम उबालना है और कैसे तोड़ के रखना है। अब हम क्या करेंगे, इसके अंदर की फिलिंग बना लेंगे। अगर आप घर में बना रहे हैं तो आप सोच रहे होंगे कि इसका क्या करना है, तो अब मैं बताता हूँ इसका क्या करना है। आपने सबसे पहले ऐसे पानी नचोड़ना है, अच्छे से पानी नचोड़ लें ऐसे। उसके बाद आपने इसको ऐसे चॉपिंग बोर्ड पे डालना है और आपने सभी ले लेना है, सब इस्तेमाल करना है, रखना नहीं है। फिर आपने क्या करना है, इसको चॉप कर लेना है, एकदम फाइन चॉप करना है। पहले मैं इस तरीके से करूंगा जैसे कर रहा हूं, ताकि क्या होगा ना, ये इधर उधर भागेगी नहीं। अभी से मैं ऐसे ऐसे चापड़ मारूंगा ना तो सब भाग जाएगी। तो मैं एकदम फाइन चॉप करके आपको दिखाता हूं। इस तरीके से आपने फाइन चॉप कर लेना है। उसके बाद आपने लेना है एक पैन, पैन के अंदर आपने डालना है 2 टेबल स्पून ऑयल और आपने इसमें डालना है आधे से आधा टीस्पून जीरा, आधे से आधा टीस्पून, ठीक है ना, 1 टीस्पून गार्लिक, ऐसा फाइन चॉप होना चाहिए, और 1 टीस्पून अदरक। देख रहे हैं ना आप कैसे मैंने काटा है, आपने भी ऐसे ही काटना है। उसके बाद आपने क्या करना है, इनको अच्छे से लाल कर लेना है। जब आपके लहसुन में ऐसा कलर आ जाएगा उसके बाद आपने क्या करना है, आपने इसमें डालना है 1 टीस्पून बारीक कटी हुई हरी मिर्च और ऐसे हल्के से चलाना है थोड़ा सा। उसके बाद आपने इसमें डाल देना है मशरूम जो हमने चॉप करके रखी थी। मशरूम डालने के बाद थोड़ा सा ऐसे भूनना है, इसमें पानी होता है ना, इस तरीके से जैसे कि मैंने भूना। उसके बाद आपने गैस कर देना एकदम स्लो और इसमें डालने हैं सभी मसाले, आधा टीस्पून जीरा पाउडर, आधे से आधा टीस्पून कसूरी मेथी पाउडर, आधा टीस्पून गरम मसाला, आधा टीस्पून नमक और आपने इसमें डालना है 1 पिंच इलायची पाउडर। कई शेफ लोग नहीं डालते हैं लेकिन मैं डालता हूं, इससे क्या है बहुत ही अच्छी खुशबू आएगी। उसके बाद आपने ऐसे देखिए मिक्स किया।
इस तरीके से। ऐसे मिक्स करने के बाद आपने इसमें डालना है 2 टेबल स्पून ये कैप्सिकम बारीक कटी हुई। इससे क्या होगा ना, बहुत ही अच्छी आपकी फीलिंग दिखेगी। मतलब जब आप स्टफ करेंगे ना और खाएंगे तो बहुत ही बढ़िया कलर आएगा। ये देखिए, अब आपने इसको ऐसे अच्छे से थोड़ी देर भूनना है। बस भूनना कितनी देर है, इसका पानी जल जाए। वैसे इसमें पानी बहुत ही कम है क्योंकि हमने इसको नचोड़ा हुआ था, इस वजह से। ये देखिए, वेरी नाइस। अब आपने कर देना है गैस बंद। आपने इसको डालना है एक बाउल के अंदर, ये देखिए इस तरीके से। उसके बाद आपने इसमें डालना है चीज। चीज आपने कम से कम 30 से 40 ग्राम डालना है। और पनीर को भी आप ऐसे ग्रेट कर लें। पनीर आपने लेना है 50 से 60 ग्राम, ये देखिए इस तरीके से। और आपने इसमें डालना है धनिया के पत्ते 2 टेबल स्पून और 1 पिंच ये काला नमक। ये सारी चीज़ें डालने के बाद आपने देखिए ऐसे इसको मिक्स करना है। गरम गरम में ही ऐसे मिक्स कर लें इस तरीके से। अब ये देखिए बहुत ही बढ़िया स्टफिंग बनके तैयार है। अब आप इसको टेस्ट करें, मज़ा आ गया। ऐसी मज़ेदार फीलिंग बनाने के बाद आपने क्या करना है, इसको मशरूम के अंदर भरना है। कैसे भरना है आपको दिखाता हूँ। भरने से पहले एक बात बता दूं, अगर मशरूम में पानी है तो आप ऐसे दबा के निकाल दें, लेकिन इसमें है नहीं। ये देखिए, इस चीज़ का आपने ध्यान रखना है। फिर ये देखिए, ये भरने का तरीका हम लोग ना ऐसे फटाफट भर लेते हैं। देखिए ऐसे, ये देखिए ऐसे आपने भर के और इधर ही चॉपिंग बोर्ड पे रख लेना है। ऐसे फटाफट भर लें। हम लोग तो क्या है रोज भरते हैं ना, तो ऐसे स्पीड में भर लेते हैं सटासट, और 2-4 लड़कियां भी होते हैं हमारे साथ, तो ऐसे आपने भर के और ऐसे रख लेना है। ये देखिए ऐसे आपने रखना है। फिर क्या करना है आपको दिखाऊंगा, पहले मैं सब भर लेता हूँ। ये देखिए मैंने सभी में भर लिया है और थोड़ा सा मसाला ये बचा हुआ है। इसको आपने क्या करना है, एक छोटे बर्तन में डाल के क्लीनर मार के फ्रिज में रखना है। ये आप बाद में यूज कर सकते हैं। अब आपने क्या करना है, एक ट्रे लेनी है स्टील की, जिसमें आप रखेंगे बना के। उसके बाद यहाँ देखिए आप ऐसे आपने साइज के हिसाब से उठाना है इस तरीके से, देखिए बराबर, और ऐसे ट्रे में रख देना है। देखिए इस तरीके से ऐसे रखते हैं हम। अब ये देखिए जैसे ये मैंने रखे ना, तो आपको पता चल जाता है कौन सा बड़ा है, कौन से बराबर है, कौन सा छोटा है। तो हम ये क्या करते हैं, ऐसे बराबर के 2 पीस उठाते हैं, देखिए इस तरीके से, और ऐसे रख देते हैं। अब मैं इसी तरीके से देखिए ऐसे फटाफट सारे उठा के रख दूंगा जोड़ के। अब ये देखिए इसमें बिल्कुल टाइम नहीं लगता है, ऐसे फटाफट हम लोग ऐसे बना लेते हैं, क्योंकि हमारी रोज की प्रैक्टिस है ना ऐसे करने की। तो ये देखिए ऐसे आपने फटाफट अच्छे से जोड़ के रखना है। अब ये देखिए मैंने सभी बना लिए हैं। अब आपने क्या करना है, इसके ऊपर ऐसे ढक्कन लगाना है और तारीख डाल के रख देना है फ्रिज के अंदर, ताकि आपको पता चले कितना पुराना है। अब आपको पता चल गया होगा कि हम आला कार्ट के लिए मशरूम बना के कैसे रखते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है, आपके काम आने वाला लगा है, आपके दिल को टच किया है, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने फ्रेंड और फैमिली के साथ।